नमस्कार दोस्तों, कैसे हम सब लोग? I am sure आप लोग जो है बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज जो है मैं आपको बताने वाला हूँ rank math SEO जो टूल है उसके बारे में कि किस तरह से आपको इंस्टॉल करना है, सारे स्टेप्स कंप्लीट करके बताऊंगा और साथ ही साथ जो है उसको किस तरह से आपको अपने जो भी गूगल का जो सर्च कंसोल है उसके साथ में किस तरह से कनेक्ट करना है वो भी पूरा कंप्लीट स्टेप बाय स्टेप सारी डिटेल आपको बताने वाला हूं। तो चलिए आप देख सकते हैं हमारी वेबसाइट पे हम जीत होस्टिंग डॉट कॉम के ऊपर, तो यहाँ पे जो है मैं ब्लॉगिंग से related digital marketing, affiliate marketing, online earning के जो है इन्हीं सोर्स के बारे में जो आपको कंप्लीट डिटेल प्रोवाइड करता हूँ। तो जल्दी से आप भी जो है यहाँ पे इस वेबसाइट पे आके सारे स्टेप्स जो है आप चेक कर सकते हैं। वैसे अभी जो मैं बताने जा रहा हूँ how to set up Rank Math SEO WordPress SEO plugin step by step पूरी कंप्लीट गाइड जो है इसके ऊपर मैंने दे रखी है, तो आप जो है इस पूरे आर्टिकल को पढ़ सकते हैं। ये बहुत ही लंबा आर्टिकल लिखा गया, पूरा स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें जो हैं कंप्लीट करी गई हैं, तो इसमें जो है आप बहुत आसानी से देख सकते हैं। और इसी के अंदर जो है आज का ये जो वीडियो है ये भी आपको यहीं पे मिल जाएगा, तो आप अगर वीडियो देखना चाहते हैं तो आप वीडियो के ज़रिए कर सकते हैं, और अगर आप इसको पूरा ये पढ़कर जो है अगर करना चाहते हैं तो आप बहुत आसानी से पढ़कर भी कर सकते हैं। तो चलिए हम चलते हैं इसी वेबसाइट के बैक पैनल पे। ये हमारा वर्डप्रेस का बैक पैनल, और यहाँ पे हमने पहले से योस्ट का जो एसईओ टूल है वो पहले से कॉन्फ़िगर किया हुआ है। तो अब हम जो है यहाँ पे rank math SEO टूल जो है वो कॉन्फ़िगर करेंगे। तो उसके लिए हमें चलना है यहाँ पे प्लगइन पे, ऐड न्यू पे हम क्लिक करते हैं, और ऐड न्यू पे क्लिक करने के बाद जो है हमें यहाँ पे सर्च करना है रैंक मैथ। रैंक मैथ जैसे यहाँ पे सर्च करेंगे तो हमें रैंक मैथ का जो है यहाँ पे प्लगइन मिल जाएगा। आप देख सकते हैं ये रहा, और ये बिल्कुल ही फ्री है योस्ट की तरह जो है योस्ट में आपको फ्री वर्जन और पेड वर्जन मिलता है, बट यहाँ पे बेनिफिट ये है कि रैंक मैथ जो है वो कम्प्लीटली फ्री है, तो इसको जो है आप पूरा हंड्रेड परसेंट इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसमें बहुत सारे फीचर जो हैं वो आपको मिल जाएंगे। जिन्होंने वो वीडियो नहीं देखा है तो मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा आई बटन में जो है मैं आपको उसका लिंक दे दूंगा, तो आप उसको भी जाके देखें ताकि आपको पूरे कंप्लीट डिटेल पता चल जाए कि रैंक मैथ एसईओ जो है इसके अंदर क्या-क्या एडवांटेज है। तो ये हमारा जो है रैंक मैथ एसईओ इंस्टॉल हो रहा है। इसके बाद हमें इसको करना है एक्टिवेट। ये इंस्टॉल हो चुका है। अब यहाँ पे हमने एक्टिवेट पे क्लिक करना है, और एक्टिवेट पे क्लिक करने के बाद जो है हमारे सामने इसका जो पूरा कंप्लीट सेटअप है वो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास आ चुका है। अब हमें यहाँ पे इसको लिंक करना है रैंक मैथ एसईओ के साथ में। अगर आपके पास ये नहीं है तो हमें जो है यहाँ पे क्लिक करना है। तो जैसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो इसको नए पेज पे ओपन कर लेते हैं। हम पहुंच जाएंगे रैंक मैथ एसईओ की वेबसाइट पे। यहाँ जाकर हमने इसको बिल्कुल हमारा जो नया अकाउंट है साइन अप का वो हमें क्रिएट करना है। तो कंटिन्यू विद फेसबुक कर देता हूं मैं यहाँ पे, ताकि जो है हमारा आप फेसबुक के साथ में कर सकते हो या आपको कोई और जीमेल वगैरह से करना है तो आप वो ऑप्शन भी सेलेक्ट कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे जो है फेसबुक के साथ में कर दिया है। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है हमने फेसबुक के साथ में इसको लिंक कर दिया है। Thanks for trying out Rank Math SEO, we have sent you login detail on your email ID. तो ईमेल आईडी के ऊपर जो है हमारे इसकी डिटेल्स आ गई हैं। मैं वहाँ से डिटेल्स ले लेता हूँ और फिर हम आगे बढ़ते हैं। सो, हमें डिटेल मिल चुकी है, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ वो मेरा लॉगिन आईडी एंड पासवर्ड। तो यहाँ पे मेरा यूज़र आईडी है टेक गुरु मंजीत और जो भी मुझे पासवर्ड मिला मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया है। यहाँ पे टिक करना है और टिक करने के बाद यहाँ पे एक्टिवेट रैंक मैथ पे क्लिक करना है। तो जैसे ही हम यहाँ पे एक्टिवेट रैंक मैथ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो है आप देख सकते हो यहाँ पे हमें जो है एक स्क्रीन देखने को मिल रही है। यहाँ पे टिक लगकर आया ग्रीन का, मतलब your website is compatible to run Rank Math SEO. अगर आप इसको और डिटेल में देखना चाहते हैं इसने क्या क्या चेक करा तो आप यहाँ पे मोर पे क्लिक कर सकते हैं। तो आप देखते हैं यहाँ पे जो है P P H P version वगैरह ये सारी चीज़ें हैं। और यहाँ पर क्योंकि मैंने पहले से योस्ट एसईओ है वो यहाँ पे यूज़ कर रखा है तो ये आपका प्लगइन जो है ये डीएक्टिवेट हो जाएगा। ठीक है जी, अभी जो है हम इसको लेस करते हैं और इसको स्टार्ट विजार्ड पे क्लिक करते हैं। तो जैसे हम स्टार्ट विजार्ड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन आता है, क्योंकि हम यहाँ पे पहले से ये प्लगइन योस्ट एसईओ को यूज़ कर रहे थे तो इसमें से सारा जो एसईओ के डिटेल हैं, डेटा है हमारा पहले से, वो सारा का सारा पूरा कंप्लीट होना चाहिए। तो ये सारे टिक हमें रखने हैं ताकि जो है आपका सारा अभी तक का जितना भी योस्ट एसईओ द्वारा एसईओ करा गया है वो सारा का सारा चीज़ें जो है आपके पास मेंटेन हो जाएं। तो हम इसको स्टार्ट इंपोर्ट पे क्लिक करते हैं तो आप नीचे देख सकते हैं यहाँ पे पूरी डिटेल जो है आपको मिलती जा रही है। और यहाँ पे सिर्फ मैं बता दूं दोस्तों कि ये सिर्फ योस्ट एसईओ नहीं, इसके अदर अलावा भी अगर कोई और आप वर्डप्रेस के ऊपर एसईओ का इस्तेमाल कर रहे हैं तो वो भी यहाँ पे आपको इसी तरह से डिटेक्ट हो जाएगा और आप उसमें से भी सारा डेटा जो है इंपोर्ट कर सकते हैं। और ये करने के बाद हमने यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है। तो जैसे ही हम यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, अब हमें यहाँ पे योर साइट यानी कि जो हमारी वेबसाइट है उसको हमने यहाँ पे क्या करना है, ऑथेंटिकेट करना है कि हमारी वेबसाइट है किस तरह की। तो यहाँ पे हमारा ये पर्सनल ब्लॉग है, कम्युनिटी ब्लॉग या न्यूज़ साइट है, पर्सनल पोर्टफोलियो है, स्मॉल बिजनेस है। बेसिकली यहाँ पे जो टाइप्स हैं वो दो तरह से डिवाइड करेंगे, एक है बिजनेस और एक है पर्सनल। अगर आप यहाँ पे पर्सनल ब्लॉग या फिर कम्युनिटी ब्लॉग न्यूज़ साइट वगैरह करते हैं तो ये आपका जो है यहाँ पे पर्सनल जो है वो कहलाएगा और यहाँ पे अदर पर्सनल वेबसाइट आप कर सकते हो। बट हमारा यहाँ पे एक ब्लॉग है तो ये पर्सनल ब्लॉग नहीं है, कम्युनिटी ब्लॉग या फिर न्यूज़ साइट हम सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये जो है डिफाइन करा गया है यहाँ पे business कैटेगरी में। अगर business कैटेगरी में डिफाइन करा गया है तो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है business टाइप। तो यहाँ पे बहुत सारी तरीके जो है business टाइप डिफाइन करे गए हैं। अगर आपको लगता है कि आपका जो भी business का नेचर है वो इसमें डिफाइन किया गया तब तो ठीक है, अगर नहीं आपको यहाँ पे मिलता है तो कोई परेशान होने वाली बात नहीं है। तो आप यहाँ पे सीधा का सीधा जो है ऑर्गेनाइजेशन, ऑर्गेनाइजेशन जो है वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे अगर आपको देखो कुछ नहीं पता चल रहा है तो मैंने यहाँ पे ओ आर लिखा तो यहाँ पे मुझे सीधा ऑर्गेनाइजेशन आ गया। अगर मुझे ये ब्लॉग देखना है तो मैं यहाँ पे बी एल ओ करता हूँ तो ब्लॉग नहीं मिल रहा है, तो मैं इसको जो है ऑर्गेनाइजेशन एक डिफाइन कर सकता हूं। इसी तरह से यहाँ पे अगर कंपनी है तो आपकी कंपनी का नाम क्या है, तो मैं मेरी कंपनी का नाम यहाँ पे डिफाइन कर देता हूँ। अब मुझे यहाँ पे लोगो अपलोड करना है जो मुझे यहाँ पे मेरे गूगल के अंदर जो है वो सेट होना चाहिए। तो मैं यहाँ से अपलोड करूँगा गूगल के लिए लोगो। तो मेरे पास ऑलरेडी इस वेबसाइट के ऊपर जो लोगो बना हुआ है मैं वही यहाँ से मेरी लाइब्रेरी से जो है वो सेलेक्ट कर लेता हूँ और इसको अपलोड कर देता हूँ। तो आप देखते हैं यहाँ पे मेरा लोगो आ चुका है। इसी तरह से अगर आप कोई डिफ़ॉल्ट सोशल शेयर के लिए जो आइकन यूज़ करना चाहते हैं तो वो भी मैं जो है मेरी इसी वेबसाइट का ये लोगो ही सेलेक्ट कर लेता हूँ। यही मुझे जो है सोशल डिफ़ॉल्ट शेयर में भी जाना चाहिए। तो मैं यहाँ पे इसको सेव एंड कंटिन्यू कर देता हूँ। सेव एंड कंटिन्यू करने के बाद जो है हमें यहाँ पे और कुछ चीज़ें करनी है, जैसे कि यहाँ पे हमें गूगल का सर्च कंसोल का गेट ऑथराइजेशन कोड चाहिए। तो यहाँ पे इस कोड को लेने के लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना है। तो जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये आपको रीडायरेक्ट कर देगा इस तरह से। तो यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज जानने वाली ये है कि आपका जिस भी यूज़र आईडी से, जिस भी जीमेल आईडी से आपका वेबमास्टर टूल जो है वो कनेक्टेड है, अगर पहले से अगर आपने नहीं करा तो आपको उसके लिए साइन अप करना पड़ेगा। बट मेरे पास ऑलरेडी है तो मैं मेरी ईमेल आईडी को यहाँ पे सिर्फ सेलेक्ट कर लेता हूँ और ये डायरेक्टली जो है मेरे वेबमास्टर टूल में जो उसको लिस्ट कर देगा। तो ये मैंने यहाँ पे अलाउ कर दिया है, ठीक है जी। अब मुझे यहाँ पे ये कोड मिल चुका है, ये कोड मुझे यहाँ से कॉपी करना है और कॉपी करके इसको करना है मुझे बंद, और यहाँ पे जाके वो कोड को मैंने पेस्ट करना है। और जैसे ही यहाँ पे मैं पे-, पेस्ट कर रहा तो आप देख सकते हो यहाँ पर जो है ये मेरा यहाँ पे क्लियर हो चुका है, ठीक है जी। तो यहाँ पे मेरी बहुत सारी रेफर, रिफ्रेश साइट्स आ गई हैं, जितनी भी मेरी साइट्स वहाँ पे लिस्टेड हैं, तो उसमें से मुझे यहाँ पे मेरी साइट्स जो है वो सेलेक्ट करनी है। लेकिन अभी क्योंकि ये वाली साइट जो है मेरे गूगल कंसोल के अंदर अवेलेबल नहीं है, तो उससे पहले मुझे जाकर क्या करना पड़ेगा, इसको डी ऑथराइज अकाउंट पे क्लिक करना है वापस से। तो ये वापस से यहाँ पे हो जाएगा। उससे पहले मुझे जाना पड़ेगा वेब मास्टर टूल पे। तो यहाँ पे जो है गूगल पे जाना है। गूगल पे जाके जो है आपको जाना पड़ेगा आपके वेब मास्टर टूल के ऊपर। तो वेब मास्टर टूल पे जो है जैसे ही आप पहुंचेंगे तो यहाँ पे जाके हमने इसमें एक नई जो ऐड प्रॉपर्टी पे क्लिक करना है। तो हमारे पास दो तरह के ऑप्शन आते हैं। तो यहाँ पे हमने यूआरएल प्रेफर जो है इस पे जाना है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ एच टी टी पी एस और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ जीत होस्टिंग डॉट कॉम। तो ये करने के बाद जो है हमें यहाँ पे जीत होस्टिंग डॉट कॉम जो है ये कुछ इनवैलिड बता रहा है। ओके, यहाँ पे जो है गलत लिखा है मैंने, तो ये हमने क्लियर कंप्लीट कर दिया। अब मुझे यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करता हूँ तो ये मेरी वेबसाइट का ओनरशिप जो है वो मुझे वेरीफाई करना पड़ेगा कि मेरी ये वेबसाइट जो है वो मेरे से ही बिलोंग करती है। अब ऐसे में आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस आते हैं, लेकिन हम इस्तेमाल करेंगे एच टी एम एल टैग का। यहाँ पे जाना, क्योंकि ये रैंक मैथ एसईओ के साथ में बहुत आसानी से जो है आप इसको वेरीफाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है हमें इस ये जो कोड है इसको हमें यहाँ से कॉपी करना है। वापस से हमारे पास जो बैक पैनल है उस बैक पैनल पे जाना। तो बट अब यहाँ पे हमारा ये चल रहा है सेटअप, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे दूसरा एक टैब के अंदर जो है मैं वापस से यहाँ पे बैक पैनल जो है इसका ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैं डब्ल्यू पी डैश एडमिन करके कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैं बैक पैनल पे पहुँच जाऊँगा, ठीक है जी। तो अब यहाँ पे बैक पैनल पे पहुँच गए हैं और यहाँ पे जाके मुझे जो है रैंक मैथ एसईओ का जो टूल है ये मिलेगा। इस पे जाके मुझे जनरल सेटिंग पे जाना है। जनरल सेटिंग में जैसे ही मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर जो है मुझे ये मिलेगा वेब मास्टर टूल का ऑप्शन। तो वेब मास्टर टूल पे जाना है। यहाँ पे ये रहा गूगल सर्च कंसोल, इस पे जाके मुझे उस कोड को जो है पेस्ट करना है और नीचे जाके इसको सेव चेंजेस पे क्लिक करना है। तो जैसे ही मैं यहाँ पे सेव चेंजेस पे क्लिक करता हूँ तो ये मेरा जो ऑप्शन है वो बिल्कुल सही हो चुका है। अब यहाँ पे वापस से मुझे इस पेज पे जाना है और वापस से यहाँ से गेट ऑथराइजेशन जो कोड है, क्योंकि वहाँ पे मैंने ओनरशिप अपनी प्रूव कर दी है, तो उसके बाद जो है वापस से मुझे यहाँ पे जाना है और वापस इसको अलाउ करना है। और अलाउ करने के बाद अब मुझे जो कोड मिला इसको कॉपी करना है और कॉपी करने के बाद अब मैं यहाँ पे वापस से इस कोड को पेस्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पे अब जो है ये देख सकते हैं यहाँ पे जो है आ चुका है और अब मेरी जो यहाँ पे वेबसाइट है वो ऑटोमेटिकली आ गई, क्योंकि ये ऑलरेडी मैंने आपके सामने यहाँ पे ऑथराइज कर दी है। तो ये जीत होस्टिंग डॉट कॉम जो है आ चुका है। अब मुझे यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। तो सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद जो है हम आगे बढ़ेंगे साइट मैप के लिए। तो साइट मैप के अंदर जो है ये ऑन रहना चाहिए, साइट मैप ऑन रहना चाहिए, इंक्लूड इमेज में ऑन रहना चाहिए और पब्लिक पोस्ट टाइप में आपको post pages and my template जो है इसको टिक रखना है। और यहाँ पे पब्लिक वाला जो ऑप्शन है इसमें भी आपको कैटेगरीज जो है वो यहाँ पे टिक रखनी है। ये बाय डिफॉल्ट आपके पास रहेगा, इसमें कोई चेंजेस नहीं करना है आपको और आपको इसको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे अब आपको ऑप्टिमाइजेशन का जो है यहाँ पे मिलेगा। तो ऑप्टिमाइजेशन में जो है आपको ये जो डिफॉल्ट है यहाँ पे नो फॉलो एक्सटर्नल लिंक, तो यहाँ पे नो फॉलो एक्सटर्नल लिंक जो है जितने भी एक्सटर्नल लिंक होंगे हम पेस्ट करेंगे उनमें ऑटोमेटिकली यहाँ पे नो फॉलो लगना चाहिए कि नहीं चलना चाहिए। यहाँ पे जो है अगर इसको आप ऑन कर दे तो ये सभी लिंक को नो फॉलो में डाल देगा। तो इसको हमने यहाँ पे टिक कर देना और इसके बाद जो है हम यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देते हैं। तो ये बस एक चेंजेस करना है यहाँ पे और आप जो है यहाँ पे रेडी हो चुके हो। कॉन्ग्रेचुलेशंस कि आप जो है हंड्रेड परसेंट आपकी वेबसाइट जो है वो ऑन हो चुकी है। तो अब जो है हमारा यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है सारा का सारा सेटअप। अब रिटर्न टू हम डैशबोर्ड पे क्लिक करके वापस से हम यहाँ पे अपने डैशबोर्ड के ऊपर आ सकते हैं। तो ये हमारा जो है पूरा कंप्लीट हो चुका है। आप देख सकते हैं यहाँ पे सारी चीज़ें हमारी कंप्लीट हो चुकी हैं और अब जो है हमारा रैंक मैथ एसईओ जो है वो बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो अब हमें करना क्या है, क्योंकि हमने रैंक मैथ एसईओ जो है यहाँ पे एनेबल कर दिया है, जो हमारे प्लगइन्स हैं इंस्टॉल्ड प्लगइन पे जाके हमें जो है पुराना वाला जो हमारा प्लगइन है योस्ट एसईओ वाला, उसको हमें यहाँ पे डीएक्टिवेट कर देना है। तो यहाँ पे योस्ट एसईओ ये रहा, वो ऑलरेडी डीएक्टिवेट हो चुका है, लेकिन अब हमें इसको डिलीट कर देना है क्योंकि अब इसकी हमें रिक्वायरमेंट नहीं है, क्योंकि दो आप एक ही तरह के दो टूल जो है वो इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो I am sure कि आपको जो है यहाँ पे किस तरह से योस्ट रैंक मैथ एसईओ जो है वो आपको इंस्टॉल करना है, किस तरह से काम करना है, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे डिटेल में समझ में आई होंगी। फिर भी अगर आपका कोई भी सवाल है, कोई भी आपका डाउट है तो do let me know in the comment section below. So I am sure video आपको अच्छा लगा, अगर अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा उनसे रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ बेल का आइकन दबा दें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। आज के इस वीडियो के लिए दोस्तों इतना ही। अगला वीडियो आने तक सेफ रहें, अलर्ट रहें and be always good to others.